भारतीय जनता पार्टी की सरकार में पूरी छत्तीसगढ़ जल रहा है। पहले बलौदा बाजार जला, फिर लोहारडीह जला, फिर सूरजपुर जला और अब बलरामपुर जल रहा है।
छत्तीसगढ़ में कवर्धा कांड की आग अभी बुझी नहीं है कि एक और मामला प्रदेश में गर्मा गया है। बलरामपुर रामानुजगंज जिले में एनएचएम के चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी की पुलिस कस्टडी में मौत के बाद बलरामपुर कोतवाली में जमकर बवाल हुआ। इसके बाद बड़ी संख्या में लोगों ने थाने के अंदर जाने का प्रयास किया। रोके जाने पर थाने पर पथराव करते हुए एसडीएम एवं थाने की गाड़ी में पत्थरबाजी की गई, जिस पर पुलिस के द्वारा आंसू गैस के गोले एवं लाठीचार्ज कर प्रदर्शनकारियों को थाने के बाहर खदेड़ा गया। अभी भी प्रदर्शनकारी थाने के बाहर चक्का जाम किए हुए हैं। इसके बाद बलरामपुर में तनाव की स्थिति है। बता दें कि थाने के अंदर बाथरूम में एनएचएम के चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी गुरुचंद मंडल ने 24 अक्टूबर की दोपहर गमछा से फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। इसके बाद जैसे ही इसकी जानकारी स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों को लगी तो बड़ी संख्या में स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी पहुंचे। देखते ही देखते बड़ी संख्या में नगरवासी और परिजन भी पहुंचे। इसके बाद लोगों का आक्रोश बढ़ता गया। थाने के अंदर जाने का प्रयास किया जाने लगा, जिसमें भीड़ ने थाने के बाहर रेलिंग को तोड़ दिया। वहीं थाने के अंदर भी पथराव किया गया। प्रदर्शनकारियों के द्वारा एसडीएम एवं थाने की गाड़ी पर पत्थरबाजी कर उसे क्षतिग्रस्त कर दिया गया। पुलिस के द्वारा आंसू गैस के गोले एवं लाठी चार्ज कर प्रदर्शनकारियों को थाना के बाहर किया गया। सभी प्रदर्शनकारी थाने के बाहर जमे हुए हैं एवं चक्का जाम अभी भी जारी है। इस घटना पर पूर्व सीएम भूपेश बघेल ने सोशल मीडिया पोस्ट पर लिखा, लीजिए, अब चौथे जिले में बवाल शुरू हो गया। बलरामपुर में लोगों ने कोतवाली घेर ली, महिलाओं ने पत्थराव किया और पुलिस को आंसू गैस छोड़ने पड़े। मामला फिर वही पुलिस हिरासत में मौत का है। क्या हो रहा है विष्णुदेव जी आपके राज्य में? तीन तीन जिलों के कलेक्टर एएसपी को कानून व्यवस्था न संभाल पाने के कारण हटाया जा चुका है। कितनों को बदलेंगे? इससे अच्छा तो आप अपने नाकारा साबित हो चुके गृहमंत्री विजय शर्मा को बदल दीजिए। मृतक के पिता शांति मंडल ने बताया कि।
मेरा बहू गुम हो गया तो हम लोग लेकर आए थे। लेकर के बाद मेरा एक बार उठा के लाया पंद्रह दिन पहले। हाँ। उन लोग जो है मेरा बहुत मारपीट किया। फिर पंद्रह दिन बीस दिन वैसे मेरा अंदाज बता रहा है। फिर हम लोग का बुला है, बुलाने का बाद काल ऐसे मारपीट मेरा किया ना, बेटा का भी ऐसे मारे, बहुत मारे। फिर आज मेरा नातिन सुजल है तो सत्रह साल का बोल रहा है जो तो नातिन को आज पिसाई देंगे। वही सुन के मेरा बेटा
वहीं पीसीसी चीफ दीपक बैज ने कहा कि।
जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार में पूरी छत्तीसगढ़ जल रहा है, पहले बलौदाबाजार जला, फिर लोहारडीह जला, फिर सूरजपुर जला और अब बलरामपुर जल रहा है। ये कहीं ना कहीं सरकार की और प्रशासन की नाकामियों की वजह से इस तरह की घटनाएं घट रही है। जिस तरह से लगातार दूसरी मौत पुलिस लॉकअप में हुई, इसकी जांच करनी चाहिए। कहीं ये लोहारडीह की घटना की तरह, प्रशांत साहू की घटना की तरह कहीं आ, हत्या तो नहीं है, जो हत्या कर पुलिस प्रशासन, पुलिस द्वारा उसे आत्महत्या करार दिया जा रहा है। इस मसले को गंभीरता से लेना चाहिए और उच्च स्तरीय जांच करना चाहिए। और कहीं ना कहीं इसी घटना को लेकर लोगों में आक्रोश और गुस्सा है, थाने पे पथराव भी किए और माहौल बहुत ज़्यादा ही बलरामपुर में ख़राब है और बलरामपुर जल रहा है। मैं समझता हूँ इसके लिए पूरी तरह से शासन और प्रशासन जिम्मेदार है। इस मसले को उच्च स्तरीय जांच करना चाहिए।